पेड़ पौधे इंसान की विभिन्न परेशानियों को हल करते हैं। हिंदू धर्म में हमेशा प्रकृति को खास और पूजनीय स्थान प्राप्त है। इसी संबंध की वजह से प्रकृति की पूजा करने से हम एक सहज जीवन व्यतीत कर सकते हैं। पेड़ पौधों भी प्रकृति का एक अभिन्न और महत्वपूर्ण हिस्सा है। आज हम आपको बताएंगे कि कौन से पौधे की पूजा कर आप कैसी परेशानी को हल कर सकते हैं। तुलसी। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार जिस घर में नित्य तुलसी के पौधे को जल चढ़ाया जाता है, उसकी पूजा की जाती है, उस घर में कभी धन की कमी नहीं होती। ऐसे घर में हमेशा देवी लक्ष्मी जी का वास होता है। पीपल की पूजा। पीपल की पूजा करने का शास्त्रीय विधान बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसा माना जाता है कि पीपल में स्वयं भगवान विष्णु का वास होता है। इसके अलावा यह भी मान्यता है कि पीपल की पूजा करने से शनि दोष से मुक्ति मिलती है। बरगद का पेड़। बरगद का पेड़ अपनी जटाओं की वजह से अलग ही स्वरूप में दिखता है। इसकी पूजा करने से महिलाओं का सौभाग्य अखंड रहता है और संतान संबंधी बाधाएं भी दूर होती है। हिंदू धर्म में सबसे पवित्र पेड़ माना जाता है। आंवला। आंवले का सेवन करने से रोगों का नाश होता है। ये बहुत सी बीमारियों में इलाज के तौर पर भी काम करता है। आंवले के पेड़ की पूजा। लेकिन ऐसा माना जाता है कि आंवले के पेड़ की पूजा करने से विभिन्न समस्याओं से मुक्ति मिलती है और देवी लक्ष्मी भी प्रसन्न होती है। जातक को घर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होती है। बिल्व पत्र भगवान को अत्यंत प्रिय होता है। शिव पूजा के दौरान इनका प्रयोग अनिवार्य और शुभ माना जाता है। लेकिन बिल्व के पेड़ की पूजा करना आपको नौकरी में प्रमोशन दिलवाने के साथ साथ अकाल मृत्यु से भी रक्षा कर सकता है। अशोक का पेड़। अशोक का पेड़ हर रोग को दुख का नाश करता है। अगर कोई विशेष मनोकामना आप रखते हैं तो ये पेड़ आपको जरूर फल देता है। इसकी पूजा विशेष फलदायी होती है। केले के पेड़। कुंडली में बृहस्पति ग्रह की स्थिति सही ना हो या वे पीड़ित हो तो केले के पेड़ की पूजा की जाती है। केले के पेड़ की पूजा करने से विवाह में आ रही बाधाएं भी दूर होती है और विवाह के योग बनने लगते हैं। शम्मी का पेड़। शम्मी का पेड़ की पूजा करने के लिए लंबे समय से चल रहे कोर्ट केस में सफलता मिलती है और शत्रुओं का विनाश होता है। लाल चंदन। कुंडली में सूर्य ग्रह का दोष हो तो लाल चंदन के पेड़ की पूजा करनी चाहिए, लेकिन ये पूजा पूरे विधि विधान से की जाए तभी फलदायी होती है। लाल चंदन के पेड़ की पूजा करने से प्रमोशन के योग भी बनते हैं। पेड़ पौधे हमेशा हमसे बिना मांगे सब कुछ देते हैं। ये भगवान के प्रतिरूप या उनके साथ सीधे संबंध रखते हैं। हमें इनका आदर करने के साथ साथ इनकी रक्षा भी जरूर करनी चाहिए।
तो दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी अच्छी लगी हो तो आज ही हमारी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए तथा कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करिए। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।